नमस्कार मित्रों, आज मैं हृदय रोग से संबंधित वीडियो बनाने जा रहा हूं जो कि बहुत ही उपयोगी है। कारण यह है कि विश्व में सबसे अधिक मरने वालों की संख्या हृदय रोग के कारण ही है। अगर इससे हम लोग का बचाव बहुत ही सरलतापूर्वक एक्यूप्रेशर विधा द्वारा किया जा सकता है और एक्यूप्रेशर बिंदुएं कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण हैं जिनका आगे मैं बताऊंगा कि प्रत्येक बिंदु का क्या-क्या विशेष वर्क है और किस प्रकार हम लोग हृदय रोग जैसे गंभीर बीमारी जिससे बहुत ज़्यादा मृत्यु दर है पूरे विश्व में, उससे बचाव और उसकी चिकित्सा भी हम लोग किस प्रकार एक्यूप्रेशर चिकित्सा में कर सकते हैं बड़े ही सफलतापूर्वक और सरलतापूर्वक। तो आइए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। हृदय संबंधी रोग हृदय एवं रक्त वाहिकाओं को प्रभावित करने वाली बीमारियों का एक समूह है। यह रोग हृदय एवं रक्त वाहिकाओं के एक या कई हिस्सों को प्रभावित कर सकता है। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिन्हें इसके लक्षण का अनुभव होता है और कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको इनके लक्षण भी नहीं पता चल पाते हैं। उनका अपने बॉडी पर क्या प्रभाव पड़ रहा है ये पता भी नहीं चल पाता है। हृदय रोग में हृदय या रक्त वाहिका संबंधी जो मुख्य समस्याएं हैं मैं उसके बारे में अब बताता हूँ। हृदय अन्य अंगों या पूरे शरीर में रक्त वाहिकाओं का संकुचन हो जाता है। जन्म से ही हृदय एवं रक्त वाहिका संबंधी समस्या भी हो सकता है कुछ लोगों को। हृदय का वाल्व ठीक से काम नहीं करता है। अनियमित हृदय का लय है, जो लय होता है हृदय के का धड़कन जिसे कहते हैं, वो अनियमित हो जाता है। इसके लक्षण क्या-क्या सामने आते हैं तो सीने में दर्द होता है जिसे एंजाइना पेन भी कहते हैं। छाती में दबाव सा, प्रेशर जैसा महसूस होता है, भारीपन रहता है या बेचैनी रहती है। सांस लेने में तकलीफ होती है, चक्कर आता है या फिर बेहोशी तक भी आने लगती है व्यक्तियों में। थकावट जैसा फील होता है।
शरीर में रक्त वाहिकाओं में रुकावट होता है तो उसके लक्षण क्या-क्या आते हैं, ये मैं बता रहा हूँ। चलते चलते पैरों में दर्द या ऐंठन होने लगता है, पैरों में सूजन होने लगता है, चेहरे एवं अंग में सुन्नपन आने लगता है। यह शरीर के सिर्फ एक तरफ भी हो सकता है, सुन्नपन वाली बात। बोलने, देखने तथा चलने में कठिनाई होने लगता है। हृदय की रक्त वाहिकाओं में समस्या आने लगती है। हृदय के वल्वों में कसाव जैसा महसूस होने लगता है। हृदय की पंपिंग कार्यों में समस्या आ जाती है। मस्तिष्क तक रक्त पहुंचने वाली रक्त वाहिकाओं में समस्या आ जाती है। हृदय की विद्युत चालन प्रणाली में समस्या के कारण आंशिक हृदय का ब्लॉक होना भी इसके लक्षण है। प्रबंधन, जीवन शैली में बदलाव लाने की आवश्यकता है। भोजन में वैसा भोजन लेने की आवश्यकता है जिसमें वसा कम हो। तंबाकू का सेवन तो बिल्कुल बंद ही कर देना है। पैदल चलने की आवश्यकता है और एक्यूप्रेशर इस्तेमाल करना बिल्कुल ही शुरू कर देना है। अब मैं एक्यूप्रेशर बिंदु बताने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले जो एक थॉट है एक्यूप्रेशर का, वो मैं आप सभी के बीच में रख रहा हूं। यही वास्तविकता है। If there is free flow of vital energy, there is no pain. If there is stagnation of vital energy, there is pain. मतलब कि अगर हमारे शरीर में वाइटल एनर्जी के प्रवाह में कोई रुकावट नहीं है तो कोई रोग नहीं है। और यदि हमारे वाइटल एनर्जी, प्राण ऊर्जा के प्रवाह में कोई रुकावट है तो ही रोग है। इस मर्म को समझने के बाद अब मैं एक्यूप्रेशर बताने जा रहा हूं और एक्यूप्रेशर बिंदुओं को उपयोग करके हम इन सभी समस्याओं से बच सकते हैं बड़े ही सरलतापूर्वक और बहुत ही सफलतापूर्वक। सबसे पहले मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं, एल वाई फाइव। ये अंगूठा के तरफ यहाँ जो निशान मैंने पहले से ही लगा दिया है, एल वाई फाइव, इस प्रकार हम लोग इसे लेजर भी दे सकते हैं और दबाव भी दे सकते हैं और मैग्नेट भी लगा सकते हैं। तो लेजर के बारे में मैं बता रहा हूँ, इस प्रकार ऑन करेंगे और इस प्रकार जितना बर्दाश्त होता है उतना दे सकते हैं। आप देख रहे हैं किस प्रकार यहाँ ये पॉइंट चल भी रहा है। यह हृदय एवं पेरिकार्डियम की चिकित्सा के लिए उत्तम बिंदु है। हृदय के स्नायु जाल में रुकावटों को समाप्त करता है। इसे दो मिनट तक हम लोग इस लेजर पेन से यहाँ दे सकते हैं, या फिर इस जिमी से भी हम लोग दो मिनट तक दबाव दे सकते हैं, या इस प्रकार मैग्नेट, इसमें ब्योल मैग्नेट है, ये पीला वाला हिस्सा बॉडी से टच करेगा और इस प्रकार हम लोग चिपका सकते हैं। तो वैसे ही इसके आगे कुछ बिंदुएं और मैं बता रहा हूँ, उस पर भी ये तीनों कार्य कर सकते हैं। फैट डी टू, यह पैर के तलवा में फोर्थ टो में यह बिंदु पाया जाता है। अभी आप चित्र में देख सकते हैं, यह छाती में स्थित अंगों एवं वाहिनियों वाहिनियों यथा हृदय, हृदय मांसपेशी, हृदय रक्त वाहिनियों, धमनियों, महाधमनियों, एओर्टा के फैटी डीजेनरेशन की चिकित्सा के लिए बहुत उपयोगी है। और तीसरा बिंदु है सी आई सेवन, यह हमारे हथेली के तरफ, यहाँ ये बिंदु मैं पहले दिखा चुका हूँ। सी आई सेवन, यह हृदय की धमनियों की चिकित्सा के लिए बहुत ही उपयोगी बिंदु है। यह सी आई सेवन, इस पर भी हम लोग लेजर से दो मिनट देंगे, या जिमी से देना है तो भी दो मिनट प्रेशर देंगे, या मैग्नेट भी लगा सकते हैं, ब्योल मैग्नेट, पीला वाला मैग्नेट इस पर बॉडी को टच करेगा, पीला वाला साइड, ये पीला वाला जो साइड है यह बॉडी को टच करेगा। इसके बाद का मुख्य बिंदु है H eight C. H eight C ये कानी उंगली है, कानी उंगली में मैंने बिंदु दिखा दिया है। ये तीसरा हड्डी, तीसरा हड्डी के शुरुआत में ही अंदर के तरफ ये एच एट सी है। यह हृदय की चिकित्सा के लिए सर्वश्रेष्ठ बिंदु है, चूँकि यह हृदय का नियंत्रक माप बिंदु है। यह हृदय के पैथोलॉजिकल डिस्टर्बेंस को संतुलित करता है। और अगला बिंदु है बहुत इंपॉर्टेंट, एच सेवन ए।
ये कानी उंगली और इसके ठीक सीध में जहाँ निशान मैंने लगाया है, ये बिंदु है एच सेवन ए। यह हृदय ब्लॉक को खोलता है। हृदय में किसी भी तरह का ब्लॉकेज जो रहता है, उस ब्लॉकेज तक को यह बिंदु खोलता है। तो इन सभी बिंदुओं पर हम लोग इस लेजर पेन से दो मिनट तक दे सकते हैं या जिमी से भी दो मिनट तक दे सकते हैं या यह मैग्नेट, ब्योल मैग्नेट भी लगा सकते हैं। यह पीला वाला हिस्सा यहाँ टच करेगा और यह मैग्नेट अगर लगाएंगे तो दो तीन घंटे तक वहाँ चिपकाया जा सकता है। तो इन सभी बिंदुओं का उपयोग करके हृदय रोग में जो एक रोगों का कई समूह है, विभिन्न प्रकार से ये हमारे बॉडी पर तरह तरह के अंगों पर भी इसका असर आता है। तो वैसे गंभीर बीमारी का जिससे सबसे अधिक मौतें होती हैं पूरे विश्व भर में, उसकी भी सफल चिकित्सा हम एक्यूप्रेशर द्वारा कर सकते हैं। ये जो पांच बिंदुएं हैं बहुत ही उपयोगी सिद्ध होने वाली हैं। इसमें हम सभी एक दूसरे के जान तक की रक्षा कर सकते हैं। इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोग इनका उपयोग कर सकें, इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की आवश्यकता है। लाइक और कमेंट अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।